नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि jet 2021 का ADMISSION PROCESS क्या रहने वाला है। अगर आपके अच्छे नंबर आते हैं और कट ऑफ में आपका नाम आता है तो ADMISSION PROCESS क्या रहेगा, किस प्रकार से आपको कॉलेज अलॉटमेंट होगी, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहे। देखिए शुरुआत करते हैं कि आठ तारीख को आपका एग्जाम हुआ था। आठ तारीख को एग्जाम होने के बाद में आपका जो रिजल्ट है वो रिजल्ट बाईस इक्कीस आठ को आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट आने के बाद में क्या होगा, रिजल्ट आने के बाद में बाईस तारीख के दिन क्या होगा, बाईस तारीख के दिन आपसे क्या मांगा जाएगा, बाईस तारीख के दिन आप क्या कर सकते हो, ऑनलाइन जो विकल्प फॉर्म है या ऑप्शन फॉर्म है वो खुलेंगे। उसमें आपके जितने भी नंबर आ रहे हैं उस नंबर के अकॉर्डिंग आपको ऑप्शन फॉर्म में आपकी कॉलेज की चॉइस बननी है कि आपको पहले नंबर पर आपको क्या लेना है, पहले नंबर पर जैसे आपको आरसीए लेना है या आपको पहले नंबर पर जॉबनेट लेना है, तो ये ऐसी एक कॉलेज की लिस्ट होती है। उस लिस्ट में आपको आपकी क्या भरनी है, चॉइस भरनी है। ये चॉइस भरने के बाद में चॉइस भरने के बाद में आपको क्या करना पड़ेगा, लगभग इसके साथ आपको फ़ीस भी जमा करानी पड़ेगी। इसके बाद साथ में आपको फ़ीस भी जमा करानी पड़ेगी और इसकी जो अंतिम तिथि रहेगी, फ़ीस जमा कराने की जो अंतिम तिथि रहेगी वो रहेगी सत्ताईस आठ दो हज़ार इक्कीस। अगर इसके अंदर आपकी कोई त्रुटि रह जाती है तो उसको करने के लिए भी आपको एक दिन का समय दिया जाएगा। आगे बात समझ में। अब आपका जो फर्स्ट लिस्ट आएगी वो लिस्ट कैसे आएगी, जो भी आप कॉलेज लिस्ट भरोगे, जो उस कॉलेज लिस्ट में भरोगे, अगर आपके उसके अनुसार आपके नंबर होंगे तो फर्स्ट जो लिस्ट आएगी वो लिस्ट आएगी चार नौ दो हज़ार इक्कीस को। आगे बात समझ में, चार नौ दो हज़ार इक्कीस को आपकी फर्स्ट लिस्ट आ जाएगी। अगर उसके अकॉर्डिंग आपके नंबर होंगे तो, और आपने जो चॉइस भरी होगी अगर उसके अकॉर्डिंग आपके नंबर होंगे तो आपका उस कॉलेज में सिलेक्शन हो जाएगा। आपको आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स जो डेट आपको दी जाएगी उस डेट पर वहाँ पर जाके सबमिट करवाना है, या उससे पहले भी आप जाकर क्या कर सकते हो, सबमिट करवा सकते हो। आगे बात समझ में। और क्या करना है आपको, इसके साथ साथ ही इसके साथ साथ ही आपको जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे के सारे ओरिजिनल लेके जाने हैं। इस चीज़ का आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है। आगे बात समझ में। अगर आपका फर्स्ट लिस्ट में नहीं आता है तो उसके बाद में आपकी एक लिस्ट और निकाली जाएगी, फिर फर्स्ट लिस्ट के बाद में आपकी सेकंड लिस्ट निकाली जाती है। कभी-कभी तो तीन तीन लिस्ट भी निकल जाती है। तो फर्स्ट लिस्ट, सेकंड लिस्ट और थर्ड लिस्ट का आपको इस विशेष तौर से ध्यान रखना है। और ये जो जानकारी है ये एसएमएस के द्वारा आपको क्या करवाई जाएगी, यूनिवर्सिटी के द्वारा एसएमएस के द्वारा आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी कि आपको ये एक्स वाई जेड कॉलेज मिला है और यहाँ पर आप इस डेट को जाकर क्या करवाना है, आपको इस डेट पर जाकर आपको एडमिशन लेना है और रजिस्ट्रेशन करवाना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट करके जरूर बताएं कैसी लगी वीडियो। Thank you.